नमस्कार दोस्तों, मैं संजय आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों आज मैं बैंक निफ्टी ऑप्शंस की आज की पूरी परफॉर्मेंस दिखाना चाहूंगा और Software ने कैसे कैसे सिग्नल आपको जनरेट करके दिए वो सारी बातें मैं यहाँ पर सब चीज़ें क्लियर करना चाहूंगा। और कुछ लोगों को जो डाउट आ रहे हैं, क्वेश्चन आ रहे हैं, वो भी मैं इस वीडियो के माध्यम से उनके आंसर देना चाहूँगा। तो वीडियो पूरा देखिएगा ताकि आपको सारी चीज़ों के आंसर मिल सकें और आज कैसे क्या काम हुआ वो सारी जानकारी आपको मिल सके। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू कर लेते हैं। मैं आता हूं सबसे पहले चार्ट के ऊपर और चार्ट के ऊपर आने के बाद आपको बताना चाहूंगा कि आज हमें किस में काम करना था, यानी कि कौन से स्ट्राइक प्राइस के अंदर हमें काम करना था। तो साहब ये रहा अपना बैंक निफ्टी का फ्यूचर का चार्ट और फ्यूचर का जो चार्ट होता है इसकी ओनली ओपनिंग प्राइस जो होती है, यानी कि बैंक निफ्टी आज कितने से ओपन हुआ है वो हमें यहां से सिंपल सा चेक करना है। तो देखिएगा ओपनिंग कैंडल पर इस तरह से एक ऑटोमेटिक लाइन ड्रॉ होके आती है जिससे हमें पता चल जाता है कि भाई मार्केट यहाँ से ओपन हुआ था। तो हम सिंपल से यहाँ से चेक कर सकते हैं कि भाई मार्केट आज का यहाँ से ओपन हुआ। अब हमें यहाँ से पता चल गया कि ये अपनी ओपनिंग कैंडल, तो सिंपल से इस पर मैं क्लिक करता हूँ। जैसे इस पर क्लिक करूंगा तो इस ओपनिंग कैंडल की जो ओपनिंग प्राइस है वो यहाँ पर मुझे शो कर गई है। तो यहाँ देखिएगा चवालीस हजार सात सौ दस का आपका ओपनिंग प्राइस था और ओपनिंग कैंडल अगर मैं लोअर चेक करूँ, लोअर प्राइस यहाँ पर है, ओपनिंग कैंडल का क्लोजिंग प्राइस यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है। तो यानी कि सिंपल सा आज हमारा जो मार्केट ओपन हुआ चवालीस सात सौ दस से ओपन हुआ, ठीक है। तो यहाँ से हमें पता चल गया कि मार्केट अपना यहाँ से ओपन हुआ। तो यहाँ से आप ओपनिंग प्राइस की जानकारी ले सकते हैं। और अगर चाहते हो कि डीमेट अकाउंट पर भी आपको चेक करना है कि आज बैंक निफ्टी फ्यूचर कितने से ओपन हुआ, तो चलिए दोस्तों डीमेट अकाउंट पर कैसे चेक करते हैं दिखा देता हूँ। तो ये रहा दोस्तों मेरा डीमेट अकाउंट। यहाँ पर देखिएगा आज का जो मेरा प्रॉफिट है वो भी आपको यहाँ पर शो कर रहा है। अब साथ में सर यहाँ पर देखिएगा बैंक निफ्टी फ्यूचर का मैंने यहाँ पर लगा रखा है प्राइस। तो यहाँ पर मैं सिंपल सा आता हूँ, ये एल आई ब्लू का ये अकाउंट है और यहाँ पर देखिएगा आपको ये मार्केट डेप्ट आपको मिलेगा। इस पर सिंपल सा आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हो तो यहाँ पर देखिएगा आज जो मार्केट कितने से ओपन हुआ वो आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। देखिएगा चवालीस हजार सात सौ दस का आपको ओपनिंग प्राइस यहाँ पर है, ठीक है। और तो भी सिंपल सा हमें यहाँ पर देखना है कि ओपनिंग प्राइस क्या है, भले वो आप डीमेट पे देख लो या फिर आप चार्ट पे देख लो, कोई दिक्कत नहीं। तो यहाँ पर देखिएगा मार्केट डेप्ट में आप जाओगे, सिंपल सा कहीं भी देखिए अपना बैंक निफ्टी फ्यूचर ये रहा, मार्केट डेप्ट आपको यहाँ से दिखाई देता है, ठीक है। यहाँ पे आपको ओपनिंग प्राइस दिख जाता, मिल जाता है। तो मैं वही चीज बता रहा हूँ भाई, ओपनिंग प्राइस आप यहाँ पर भी चेक कर सकते हो। ओपनिंग कैंडल अपनी ये रही, यहाँ पर भी देखिए सात सौ दस ही यहाँ पर लिखा है, ठीक है। तो यहाँ तक क्लियर है। हम सिंपल सा आज जो काम करेंगे वो हमें चवालीस हजार सात सौ के स्ट्राइक प्राइस पे काम करना है, क्योंकि चवालीस सात सौ दस आज का ओपनिंग है और चवालीस सात सौ दस के नियरेस्ट आपका चवालीस सात सौ का स्ट्राइक प्राइस पड़ने वाला है। तो यहाँ पर हम लोग लेफ्ट साइड में आएंगे, चवालीस सात सौ में यहाँ पर लिख देंगे। जैसे हमने चवालीस सात सौ लिखा तो चवालीस सात सौ का कॉल ऑप्शन और पुट ऑप्शन यहाँ पर निकल कर आ चुके हैं। ऊपर का जो डाटा है ना सर, इसको आपको छेड़ना नहीं है, आपको जो नीचे का जो डाटा है चवालीस सात सौ का कॉल पुट, आपको बस सिर्फ ये देखना है। अब यहाँ पर मैं आता हूँ कॉल पुट के मतलब चार्ट के ऊपर और देखिएगा मैंने चवालीस सात सौ का ये पुट ऑप्शन यहाँ पर ओपन कर लिया। तो देखिएगा पुट ऑप्शन मैंने डाटा यहाँ पर लगाया और नीचे देखिएगा आपका लिखा हुआ ऑप्शन प्रीमियम चार्ट यहाँ पर ये लिखा है।
ठीक है, तो मैं ऑप्शन के चार्ट पे यहाँ पर आ चुका हूँ और मॉर्निंग से लेकर अभी तक क्या हुआ है इसके अंदर वो सारी बातें मैं बार रिप्ले के थ्रू आपको बताना चाहूंगा। तो दोस्तों चलिए मैं आपको बार रिप्ले करके दिखा देता हूँ कि भाई आज क्या-क्या यहाँ पर सिग्नल जनरेट हुए हैं, कैसे क्या हमने काम किया। तो यहाँ पर चेक कर सकते हैं, हमने यहाँ पर देखिएगा ऑप्शन का चार्ट ओपन कर लिया, मैं इसका बार रिप्ले ऑन कर देता हूँ। मैंने जैसे बार रिप्ले यहाँ पर प्ले करूंगा आप चेक कर सकते हैं कि मार्केट कैसे क्या मॉर्निंग में ओपन हुआ था, कैसे सिग्नल जनरेट हुए थे, वो सारी बातें आपको दिखाई देने वाली हैं।
Buy trade, buy trade.
जैसे कि यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं, इस कैंडल पर Market ने देखिए पहले कैंडल के अंदर ही मार्केट ने आपको बाय सिग्नल दे दिया था।
Hello smart trader, buy some lots.
अब यहाँ पर बहुत से दोस्तों का ये क्वेश्चन आ रहा है कि सर सेकंड कैंडल पर हमें एंट्री करनी है यहाँ से, और एंट्री करना है भाई बहुत से लोग ये बोल रहे हैं कि उस टाइम पे वॉल्यूम ग्रीन नहीं था। दोस्तों आपके आंखों सामने आपको दिखा रहा हूं, अब देखिएगा थोड़ा मैं इसको पीछे करता हूं। जैसे मैंने इसको पीछे किया, यहाँ पर देखिए कैंडल जनरेट होने पे तक आई, तो starting में क्या हुआ कि यहाँ पर एकदम वॉल्यूम green नहीं आया, लेकिन ये देखिएगा थोड़ा सा मैं इसको टाइम को आगे बढ़ाता हूं और आप चेक कर सकते हैं यहाँ पर देखिएगा सेकंड कैंडल पर आपका जो वॉल्यूम था ग्रीन हो चुका था।
Buy trade, buy trade. Hello smart trader, buy some lots.
ठीक है, अगर यहाँ पर वॉल्यूम ग्रीन हो गया मतलब क्या होगा साहब, एंट्री तो बनता है। और साथ साथ देखिएगा मार्केट का जो स्ट्रेंथ है वो भी देखिएगा 76.90 के आसपास यहाँ पर प्लस में था, तो यानी कि डेफिनेटली हम यहाँ पर काम कर सकते हैं। और देखिएगा हमने यहाँ पर काम किया, काम करने के बाद देखिएगा मार्केट के अंदर क्या हुआ। मार्केट देखिएगा, मार्केट ने आपका लगभग देखिएगा आपका ये फर्स्ट टारगेट यहाँ पर अचीव कर दिया। और यहाँ पर चेक कर सकते हैं इस कैंडल पे अगर चेक करूं यहाँ पर देखिएगा यहाँ से लेकर यहाँ तक अभी फर्स्ट टारगेट के आसपास मार्केट चल रहा है। इसके बाद अगर चेक करें तो मार्केट में देखिएगा यहाँ पर सेकंड टारगेट के आसपास तक मार्केट गया था। और इसके बाद देखिएगा सेकंड टारगेट अचीव होने के बाद यहाँ पर आपको एग्जिट करवा दिया। और आप चेक कर सकते हैं यहाँ पर एग्जिट करने के बाद देखिएगा मार्केट नीचे आना शुरू कर दिया था। तो इस तरह से मैं अगर चेक करता हूं तो मॉर्निंग के सिग्नल में हमें यहाँ पर पैसा मिला है और बहुत से लोगों ने इस पर काम किया है भाई, बहुत से लोग भाई चेक करते रहे लेकिन उनने काम नहीं किया। दोस्तों देखिएगा आपको सिंपल से जब भी काम करना है ना वहां पर ज्यादा दिमाग नहीं लगाना साहब। कंडीशन मैच हो रही है तो कूद जाओ, कंडीशन मैच नहीं हो रही तो रुक जाओ। और भाई बहुत से लोग बोलते हैं मैं तो रुक गया था साहब, मैंने काम ही नहीं करा। भाई काम नहीं करा तो कोई दिक्कत नहीं, अगला चांस देखेंगे। भाई यहाँ पर कुछ लोगों की ऐसे दिक्कत आती है सर मैं चूक गया यार, मैं काम नहीं कर पाया सर, मुझे काफी दुख हो रहा। भाई दुख नहीं मनाना मार्केट में, मार्केट डेली चलने वाला है। आज पैसा नहीं बनाया तो कल बनाएंगे, कल नहीं बनाया तो परसों बनाएंगे, और इसी तरह आपको काम करते रहना है। आपको मार्केट से डरना बिल्कुल नहीं है, बस आपको बस मौके मिले, वो कहते हैं ना मौके मिलेंगे उस टाइम पे चौके मारेंगे, मौका नहीं आया तो चुपचाप रहेंगे। जैसे कि आपने देखा होगा कल और परसों की बात अगर मैं बताऊं, भाई मार्केट के अंदर कोई अच्छा मूवमेंट नहीं आ रहा था, लेकिन साहब आज हमें मौका मिला है।
अब देखिएगा ये मॉर्निंग का सिग्नल था। इसके बाद देखिएगा फिर से क्या हुआ। इसके बाद देखिए मार्केट आपका साइडवेज चलता रहा, आपको कोई यहाँ पर मौका नहीं मिला। और इसके बाद देख सकते हैं मार्केट के अंदर एक री एंट्री बना था, सॉरी री एंट्री नहीं, फिर से एक सिग्नल जनरेट हुआ था यहाँ पर, ये देखिएगा ये वाला।
Buy Hello Smart Trader, buy some lots.
अब अगर यहाँ पर हम लोग बात करें, यहाँ देखिएगा कि सिग्नल आपका यहाँ पर बाय करने के लिए आया और देखिएगा कि मार्केट में नीचे अगर वॉल्यूम चेक करूं तो वॉल्यूम क्या है, ग्रीन है। साथ साथ मार्केट का स्ट्रेंथ कितना है, 84% है, यानी कि डेफिनेटली सब टारगेट देके जाएगा। अब आप चेक कीजिएगा क्या हुआ, हमने नेक्स्ट कैंडल से एंट्री किया, आपका बाइंग प्राइस कितना था, टू डबल एट के आसपास था। अब यहाँ से थोड़ा मैं आगे बढ़ता हूँ, जैसे मैं आगे बढ़ा तो भाई यहाँ पर देखिएगा आपको व्हाइट कलर की कैंडल जनरेट होती हुई दिखाई दी। अब भाई यहाँ पर कुछ लोग ये कह रहे थे कि सर अरे यार वो व्हाइट कलर की कैंडल जनरेट हो गई, क्या यहाँ पर एग्जिट कर जाए क्या? दोस्तों मैं हमेशा बताता हूँ, जब आप फ्रेश सिग्नल पर बाय करते हो तो जब तक आपका फर्स्ट टारगेट अचीव नहीं हो जाता तब तक आपको एग्जिट नहीं करना, भले वो एग्जिट पॉइंट आपके सामने आ जाए या व्हाइट कलर की कैंडल आपके सामने आ जाए, नहीं करना एग्जिट। हम लोग वहां वेट करेंगे। क्या वेट करेंगे हम लोग? वेट करेंगे टारगेट का, हमें यहाँ पर टारगेट लगा देना और एसएल लगा देना है, जो भी होगा हम उसका वेलकम करेंगे, अदरवाइज कुछ नहीं करेंगे। तो इसके बाद देखिए क्या हुआ, इसके बाद देखिएगा मार्केट ने आपको देखिएगा यहाँ पर इस कैंडल पर आपको टारगेट दिया, टारगेट देने के बाद मार्केट नीचे गिरा। तो यहाँ पर क्या हुआ, हमारी बात खत्म। इस कैंडल पर अगर मैं बताऊं आपका देखिएगा हाई कितना है, तीन सौ तेरह रुपये पचास पैसा। आपका फर्स्ट टारगेट कितना था, तीन सौ ग्यारह रुपये इकतालीस पैसा। साहब टारगेट हुआ कि नहीं? डेफिनेटली यहाँ पर टारगेट हो चुका है। टारगेट होने के बाद फिर मार्केट नीचे आके गिरा, ठीक है। इसके बाद देखिएगा हमें कुछ नहीं करना था, वेट करना था। यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं मार्केट देखिएगा डाउन ट्रेंड के अंदर चल बैठा है, वो लगातार यहाँ पर देखिए मार्केट डाउन आने की कोशिश कर रहा है, लेकिन हम यहाँ पर कुछ नहीं करेंगे, कोई अब डिसीजन नहीं ले सकते। हम लोग यहाँ पर फिर से वेट करेंगे सिग्नल जनरेट होने का।
Buy trade. Hello Smart Trader, buy some lots.
अब यहाँ पर देखिएगा फिर से मुझे यहाँ पर कुछ लोग क्वेश्चन आए हैं तो मैं आपको यहाँ पर शेयर करना चाहूंगा। जैसे कि देखिएगा बाय सिग्नल यहाँ पर अगर चेक करें, नीचे चेक कीजिएगा वॉल्यूम आपका ग्रीन था, मार्केट का स्ट्रेंथ यहाँ पर ग्रीन था। अब भाई यहाँ पर कुछ लोगों को क्वेश्चन ये आ रहे हैं कि सर यहाँ पर एंट्री करना था कि नहीं करना था। तो यहाँ पर बताना चाहूंगा, जैसे कि मैंने कुछ अभी लेटेस्ट वीडियो में मैंने चीज बताई है कि अगर आपकी एंट्री के सिग्नल कैंडल अगर आपकी व्हाइट हो या फिर एंट्री कैंडल अगर आपकी व्हाइट हो तो वहां पर एंट्री मत करो, ठीक है। ऐसा क्यों? क्योंकि भाई बात ही होती है, अगर आपकी एंट्री कैंडल अगर व्हाइट बनी है मतलब क्या होता है, मार्केट यहां से रिवर्स हो सकता है, ये पूरी पूरी यहाँ संभावना बनती है, ठीक है। लेकिन इसके बाद अगर फिर से यहां पर आपको री एंट्री कैंडल मिले और वहां पर वो री एंट्री कैंडल आपकी ग्रीन हो तो डेफिनेटली एंट्री कर सकते हो।
New period.
लेकिन हालांकि यहाँ पर बहुत से लोगों ने काम किया और सब मैं बोल दूं मैंने भी काम किया था यहाँ पर, इसलिए मैं मॉर्निंग के वीडियो में चीज़ नहीं बता पाया। लेकिन जब बाद में मैंने इसको पूरा जो क्वेश्चन आया था इसका फिर मैंने एनालिसिस किया कि नहीं यार मैंने भी गलती करी आज, तो उस टाइम में रियलाइज हुआ। लेकिन हाँ इस पर आपको काम नहीं करना था, हमें वेट करना था। तो यहाँ पर देखिए थोड़े तो हम आगे बढ़ते हैं, जैसे आगे बढ़े मार्केट, यानी कि अभी तक हमारी एंट्री नहीं हुई, हम लोग वेट कर रहे हैं सिंपल सा री एंट्री आने का। और यहां पर देखिएगा इस कैंडल पर आपको एक री एंट्री का पॉइंट यहां पर मिला था।
अगर आपको यकीन भी आपके अपने डीमेट अकाउंट से सॉरी अपने Software पे जाके आप ये चीज़ चेक कर सकते हो। अगर यहाँ पर आपको प्रॉब्लम अगर आए, जैसे कि मान चलिए री एंट्री पॉइंट आपको मिले कि नहीं मिले, तो मैं यहाँ पर आपको दिखाई देगा री एंट्री पॉइंट। तो यहाँ से देखिएगा आप री एंट्री कर सकते थे। री एंट्री जो आई है लगभग दो सौ तिरासी के आसपास आई है। तो यहाँ पर बताना चाहूँगा, यहाँ पर मैंने कम लोड बाय किया था, लेकिन यहाँ से मैंने लोड की संख्या आना जो अपनी फुल लिमिट होती है, जैसे आपको पता है चालीस लोड से काम करता हूँ, तो मैंने यहाँ पर लगभग चालीस से लेकर पैंतालीस लोड यहाँ पर इजीली कर लिए थे उस टाइम पे। इसके बाद चेक कर सकते हैं मार्केट के अंदर मूवमेंट, ये चेक कीजिएगा। और एक चीज़ और ध्यान रखना, जब हम री एंट्री करते हैं उस टाइम पर वॉल्यूम चेक करते हैं, मार्केट का स्ट्रेंथ वहां पर भी चेक करते हैं और अपनी कैंडल जो होती है उसको भी चेक करते हैं। इसके बाद देखिएगा मार्केट के अंदर मूवमेंट, मार्केट के अंदर शानदार यहाँ पर मूवमेंट देखने के लिए मिला और देख सकते हैं लगभग मार्केट लगभग साढ़े तीन सौ पॉइंट के मतलब साढ़े तीन सौ के ऊपर चला गया और देखिए चार सौ के आसपास टच करके आया। ठीक है, ये आप चेक कर सकते हैं मार्केट कितना ज्यादा ऊपर गया और यहाँ पर देखिएगा आपका व्हाइट कलर का कैंडल जनरेट हुआ लगभग 393.80 पे। तो यहाँ पर आपको एग्जिट कर जाना था। तो थोड़ा मैं कैलसी निकाल के आपको समझाना चाहूंगा कितने पॉइंट हमें यहाँ पर मिले हैं, तो चलिए चेक कर लेते हैं। तो यहाँ देखिए मैंने कैलसी ओपन कर लिया, ये देखिएगा तो 39380 यहाँ पर हमने एग्जिट किया और हमने बाय कहाँ से, मतलब कि कहाँ से किया था, तो यहाँ से हमारी री एंट्री यानी कि यहाँ से हमने एंट्री किया। कितना हुआ 283.50, कितना पैसा मिला 110 पॉइंट मिले यहाँ पर। अगर एक सिंगल लोड से काम करते कितना पैसा मिलता, लगभग सोलह सौ चौवन रुपए यहाँ पर मिलते हैं। और यही काम अगर 10 लोट में होता कितना मिलता, लगभग 16,500 यहाँ पर मिलता। और यही काम अगर 40 लोट में कर लेते कितना मिलता, छियासठ हजार समथिंग मिलता। तो आपको चलिए मैं बता देता हूँ भाई, ये काम मैंने भी किया था और मुझे भी यहाँ पर मुनाफा हुआ है, तो मैं आपको बता देता हूँ। ये दोस्तों ये देखिएगा, तो ये रहा मेरा डीमेट अकाउंट जिसके अंदर आप चेक कर सकते हैं, ये, ये चौवालीस हज़ार सात सौ का पुट ऑप्शन ये लगा हुआ है, जो मेरी एंट्री उस टाइम पे हुई थी, आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं, सारी बातें यहाँ पर लिखी हुई हैं। और आप देखिएगा यहाँ पर, तो आप यहाँ पर देख रहे होंगे आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा बाइंग प्राइस आपकी दो सौ बावन रुपये सत्तर पैसे की है। तो दोस्तों बताना चाहूंगा कि चवालीस सात सौ के पुट ऑप्शन पे ये मेरी मतलब कि एक एंट्री नहीं है, यहाँ पर मैंने मॉर्निंग में भी काम किया था, इसके बाद मतलब कि मैंने जो है ना एंट्री अपनी एंट्री जनरेट हुई थी तब भी इसमें एंट्री की थी। तो इस तरह से मेरी एवरेजिंग ये बाइंग प्राइस है। बाइंग एवरेजिंग बाइंग प्राइस मतलब होती है सपोज कि जैसे कि मान चलिए आपने दस रुपये एंट्री कर ली, पंद्रह पे एंट्री कर ली, बीस पे एंट्री कर ली, तो आपकी एवरेजिंग बाइंग प्राइस जो आएगी वो तीनों की कैलकुलेशन मिला के आती है। ठीक है, हालांकि मुझे ऐसा लग रहा है कि आपको पता होगा एवरेजिंग बाइंग प्राइस क्या होती है। तो यहाँ पर ये मेरी बाइंग प्राइस रही थी और यहाँ पर चेक कर सकते हैं लगभग ये मेरी सेलिंग प्राइस एवरेजिंग यहाँ पर रही थी। हालांकि इसका मैं मॉर्निंग में वीडियो के अंदर भी बता चुका था, इसके रिगार्डिंग सारी इन्फॉर्मेशन मैं दे चुका था। तो यहाँ पर मेरे जो अपना लोड साइज मेरे यहाँ पर लगभग थे वो लगभग अस्सी लोड के लगभग ऊपर यहाँ पर मेरा काम हो चुका है यहाँ पर इसके अंदर। ठीक है, हालांकि एल आई बिल्कुल सर ये कमी है कि यहाँ पर ये कितने लोड में काम हुआ, कितनी क्वांटिटी थी, यहाँ पर वो दिखाता नहीं है।
ठीक है, तो यहाँ पर लगभग मेरे अस्सी पचासी लोट के अंदर ये लगभग मुनाफा है, ये इसके कम नहीं है। और मेरी एवरेजिंग जो प्राइस आ रही है वो सर ये आ रही है, ठीक है। तो इसके अंदर लगभग मेरे को सिक्सटी सेवन थाउजेंड का यहाँ पर प्रॉफिट हुआ था, जो मैंने मॉर्निंग में वीडियो बनाई थी लगभग ग्यारह बारह बजे समथिंग, उसके अंदर मैं बता चुका था, ठीक है। इसके बाद देखिएगा मैंने यहाँ पर क्या किया, स्ट्राइक प्राइस पर चेंज कर दिया था। मैंने इसलिए चेंज किया था ताकि मैं आपको बता सकूं, ठीक है, क्योंकि सेम स्ट्राइक प्राइस के अंदर मैं काम करता रहता तो आपको यहाँ पर ये ना ये प्राइसिंग थी, इसके अंदर ये डिफरेंस दिखाई देता रहता और आप सर वो थोड़ा कंफ्यूज में हो जाते हैं। क्योंकि सर आज भी मेरे पास ऐसे ऐसे क्वेश्चन आते हैं, सर मैं उनका आंसर क्या दूँ समझ नहीं आता, डेली क्वेश्चन करते हैं कंफ्यूजन वाले, तो वहाँ पर मेरे को प्रॉब्लम आती है, इसलिए थोड़ा मैं कभी अलग करके भी आपको दिखा देता हूँ। तो चलिए यहाँ तक की बात मेरी खत्म हो चुकी है। यहाँ तक देखिए मैंने इतना सारा प्रॉफिट कर चुका था। इसके बाद यहाँ पर और भी जो काम हुआ था इसके रिगार्डिंग में बताना चाहूंगा। चलिए दोस्तों फिर से चलते हैं चार्ट के ऊपर। तो ये रहा फिर से हमारा चार्ट। यहाँ से थोड़ी हम आगे की बात करते हैं। देखिए यहाँ से हम जो आगे बढ़े थे तो यहाँ पर एक चीज़ बता दूं भाई, यहाँ पर मैंने जो एग्जिट किया था मैंने लगभग यहीं पर एग्जिट कर लिया था। इसका मैंने एक स्क्रीनशॉट भी सेंड कर दिया था, तो आप मेरे को उसमें चेक कर सकते हो। तो भाई मैं यहाँ तक नहीं रुक पाया था, क्योंकि दोस्तों क्या होता है, मैं कभी-कभी ज़्यादा जब वर्किंग लोड होता तो मैं वहाँ पर ज़्यादा रुक नहीं पाता मेरे ट्रेड के अंदर, क्योंकि जैसे कि मान चलो थोड़ा अगर मैं फ्री हूँ तो वहाँ पर मैं ट्रेड को लगभग वेट कर लेता हूँ एग्जिट पॉइंट तक। लेकिन जब मेरे को ज़्यादा अगर ज़्यादा कॉल आ रहा है, मैं अगर मार्केट को वॉच नहीं कर पा रहा हूँ, नहीं देख पा रहा हूँ, तो मेरी पोजीशन को मैं जब प्रॉफिट अगर हो रहा अच्छा खासा तो वहाँ पर प्रॉफिट बुक करके एग्जिट कर जाता हूँ। तो मैं यहाँ तक लगभग होल्ड नहीं कर पाया इस चीज़ को, हालांकि यहाँ तक अगर होल्ड करता तो प्रॉफिट सर डेढ़ लाख के ऊपर होता, लगभग ईजिली हो जाता, ठीक है। तो यहाँ पर देखिएगा मार्केट ने कुछ इस तरह से माहौल बनाया और वहां से देखिएगा मार्केट यहाँ पर एग्जिट करा चुका था। इसके बाद देखिएगा मार्केट फिर नीचे आना शुरू कर दिया। यहाँ पर फिर से एक री एंट्री करने के लिए सिग्नल यहाँ पर मिला था, मैंने यहाँ पर देखिए फिर से री एंट्री की। अब लेकिन सर मैंने क्या किया था कि सैम अगर स्ट्राइक प्राइस में काम करूंगा तो मैं आपको यहाँ पर बता नहीं सकता था, क्योंकि भाई वहां पर सेम स्ट्राइक प्राइस पे क्या होता है, एवरेजिंग प्राइस पर वहां पर शो करने लगता है वो, जो कि फिर आपको कंफ्यूजन होता, फिर मेरे से क्वेश्चन करते, इसलिए मैंने यहाँ पर स्ट्राइक प्राइस चेंज किया। मैंने चौवालीस हज़ार पाँच सौ का स्ट्राइक प्राइस यहाँ पर लगाया और देखिएगा उस टाइम पे क्या हुआ था। देखिएगा मैं चौवालीस हज़ार पाँच सौ का स्ट्राइक प्राइस यहाँ पर लगा देता हूँ, ये देखिएगा, और चौवालीस हज़ार पाँच सौ का मैंने यहाँ पर देखिएगा ये पुट ऑप्शन लगा दिया। अब यहाँ देखिएगा मेरी बाइंग मतलब कि यहाँ पर बाइंग सिग्नल यहाँ पर जनरेट हुआ, जो मेरी एंट्री हुई थी मैं आपको बता देता हूँ, मेरी एंट्री लगभग दो सौ चौंतीस रुपए के आसपास हो पाई थी, यानी कि मैंने मार्केट को भागते भागते पकड़ा था यहाँ पर इस कैंडल पर। तो इस कैंडल का लोअर प्राइस अगर देखें दो सौ सोलह रुपये नब्बे पैसे के आसपास है, लेकिन भाई मैं उस टाइम पे जब मतलब कि उस टाइम थोड़ा बात भी कर रहा था तो एकदम मैंने मार्केट में देखा कि री एंट्री हुई है, तो मैंने यहाँ से मार्केट को पकड़ा था, लगभग मैंने सामने से एग्जिट मतलब कि ऑर्डर किया, ऑर्डर लगाया मार्केट प्राइस पे, तो लगभग दो सौ चौंतीस रुपये और कितने हैं बीस रुपये, दो सौ चौंतीस रुपये बीस पैसे के आसपास मेरी एंट्री हो पाई थी। और इसको मैंने एग्जिट किया था दो सौ सत्तर रुपये पंद्रह पैसे के आसपास। तो बता देता हूँ एग्जिट क्यों किया था, जैसे कि लगातार मार्केट आगे बढ़ा।
आगे बढ़ते हुए देखिए लगातार मार्केट देखिए चल रहा था और आप चेक कर सकते हैं यहाँ पर अगर आप चेक करें तो भाई मार्केट देखिएगा लगातार यहाँ से ऊपर ही भागा। तो भाई यहाँ से देखिएगा मैं लगभग जो मार्केट ऊपर भागा तो यहाँ से चेक कर सकते हैं कि 285, इसके बाद देखिएगा 293, ये लगभग मार्केट ने हाई लगाया है। तो भाई यहाँ पर देख सकते हैं मार्केट के अंदर जो मूवमेंट चल रहा था वो काफी शानदार चला, लेकिन यहाँ पर देखिएगा आपको एग्जिट पॉइंट यहाँ पर मिला, ठीक है। और जैसे ही एग्जिट पॉइंट मिला सर मैंने पोजीशन को यहाँ पर एग्जिट कर लिया था, तो वहां पर जो मेरा एग्जिट हुआ वो लगभग चेक करें तो लगभग 277.15 के आसपास मेरा एग्जिट यहाँ पर हुआ, लगभग 25,770 के आसपास मेरे को प्रॉफिट हुआ। अब यहाँ पर इस वीडियो को देख के भी बहुत से लोग बोलेंगे भाई कितने लोड से काम किया था, बताना चाहूंगा मैं 40 लोड से यहाँ पर काम किया था, आप कैलकुलेशन करके देख लेना, 40 लोड से यहाँ पर काम किया था। लेकिन ये मेरा जो काम हुआ था ये मैंने दो बार काम किया था, लगभग ये दो बार यानी कि 80 लोड के ऊपर काम है ये, ठीक है। तो टोटल आज जो मेरा मुनाफा रहा वो ninety three, 93,000 का यहाँ पर मुनाफा रहा, यानी कि लगभग 1 लाख के हम टच करते करते रुक गए। हालांकि यहाँ पर टच हम कर सकते थे सर, लेकिन टाइम की कमी के कारण भी मैं कभी-कभी ऐसा करता हूँ, ट्रेड में अवॉइड कर पाता हूँ, उस टाइम पे ट्रेड नहीं कर पाता उस टाइम पे।
New period.
तो यहाँ पर अगर देखें तो भाई 1 लाख का हमने मोटा मोटा यहाँ पर लगभग मुनाफा बना लिया है। तो ये आज का परफॉर्मेंस आप आज की वीडियो के अंदर मैं सब चीज बता रहा हूँ, सारी चीज मैं बताता हूँ, हालांकि मैं डीमेट अकाउंट पे चेक कर बताता हूँ हर चीज में। और जब लाइव मार्केट चलता रहता है यहाँ पर है ना, एल टी पी आपकी बार बार चेंज होती हुई आपको यहाँ पर दिखाई देती है, ठीक है। अब हम आते हैं कहाँ पे, फिर से चार्ट के ऊपर। इसके बाद देखिए क्या हुआ, मार्केट देखिएगा हालांकि यहाँ से साइड में होने के बाद देखिए मार्केट रिवर्स हो गया। रिवर्स होने के बाद देख सकते हैं मार्केट नीचे यहाँ पर आना शुरू कर दिया था और मार्केट देखिएगा एक ट्रेंड जो है मार्केट का यहाँ पर डाउन ट्रेंड के अंदर कन्वर्ट यहाँ पर होना शुरू कर दिया था।
Buy trade.
फिर से आप देखिए यहाँ पर बाई का, यहाँ पर बाई का एक सिग्नल यहाँ पर जनरेट बन करके आया ये वाला, तो बाय सिग्नल यहाँ पर जनरेट हुआ, चेक कर सकते हैं जब वॉल्यूम ग्रीन था, स्ट्रेंथ मार्केट का अच्छा खासा था, तो डेफिनेटली यहाँ पर से हम बाय करेंगे।
Hello smart trader, buy some lots.
बाय करने के साथ साथ आप चेक कर सकते हैं तो फिर आपका देखिए टारगेट आपका अचीव नहीं हुआ, इसके पहले मार्केट यहाँ से रिवर्स हो चुका था, ठीक है। तो आपको यहाँ पर बताना चाहूंगा जब हम ऐसा होता है मार्केट के अंदर, जैसे कि मान चलिए हमारा टारगेट अचीव नहीं हुआ, व्हाइट कलर का आपको यहाँ पर सिग्नल जनरेट होके आया। यहाँ पर देखिएगा व्हाइट कलर का सिग्नल जो होता है हम कब उसमें एंट्री नहीं करते, जब तक हमारा मतलब जब तक हम एग्जिट नहीं करते। अगर हम फ्रेश सिग्नल पर एंट्री कर रहे हैं और यहाँ पर अगर मार्केट देखिएगा आपको व्हाइट कलर की कैंडल जनरेट करके देता, हम यहाँ पर एग्जिट नहीं कर सकते, हम वेट करते हैं। लेकिन साथ में आप देखिएगा यहाँ पर एक रेड कलर का इंडिकेशन मिला था एग्जिट करने का। आप देखिएगा आपका एग्जिट पॉइंट कितने होते हैं, आपको एग्जिट पॉइंट कैसे मिलते हैं, व्हाइट कलर की कैंडल मिलती है और येलो कलर के आपको इंडिकेशन मिलते हैं, 9 नंबर मिलता है एग्जिट करने के लिए। लेकिन यहां पर देखिएगा ये वाला जो एरो होता है ये मार्केट का डाउन ट्रेंड का एरो होता है कि मार्केट का डाउन ट्रेंड यहां से लगने वाला है। ऐसा एरो व्हाइट कैंडल के साथ में अगर बनता है तो हमें यहाँ पर स्ट्रिक्टली एग्जिट करना पड़ता है, मतलब मार्केट यहां से टोटली रिवर्स होने वाला है। और देखिए क्या हुआ, यहां से आपका जो लाइन था अपना ये ग्रीन कलर का, वो भी यहां पर देखिएगा रेड में कन्वर्ट हो चुका है।
यानी कि स्ट्रिक्टली आपको यहाँ पर एग्जिट कर जाना है तो यानी दो सौ पिचासी अगर आपने एंट्री कर भी ली है तो लगभग दो सौ छियासठ के आसपास आपको यहाँ पर एग्जिट बनता है। डेफिनेटली आपको एग्जिट करना है यहाँ पर। और देखिए हमने यहाँ पर एग्जिट किया, एग्जिट करने के बाद देख सकते हैं मार्केट देखिएगा टोटली डाउन फील्ड के अंदर यहाँ पर आ चुका है। तो इस तरह से मार्केट के ट्रेंड को हम पकड़ के इजीली मार्केट में काम कर पाते हैं और कोई भी गलत अगर हमारा ट्रेड अगर हो भी जाता है तो वहां पर हम लोग एग्जिट कर जाते हैं इस कंडीशन के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो इस तरह देखिएगा आज हमने इस तरह से इसके अंदर काम किया बैंक निफ्टी के पुट ऑप्शन के अंदर। तो बैंक निफ्टी का पुट ऑप्शन मैंने आपको सारी चीज़ इसके अंदर बता दी और कौन कौन से मैंने स्ट्राइक प्राइस पे काम किया था वो भी मैंने आपको सारी वैल्यू बता दी है। तो इस तरह से हमने बैंक निफ्टी के पुट ऑप्शन के अंदर ये काम आज किया। अब हम बात करते हैं बैंक निफ्टी के कॉल ऑप्शन के रिगार्डिंग। देखिए बैंक निफ्टी के पुट ऑप्शन यहाँ पर देखिए एक्सपायर हो गया, खत्म हो गया। अब हम बात करते हैं बैंक निफ्टी के कॉल ऑप्शन के रिगार्डिंग। तो मेरे आपको लिए चलता हूँ आज के स्ट्राइक प्राइस पे। चवालीस हजार सात सौ का आज का स्ट्राइक प्राइस था, ये देखिएगा। अब मैं इसका बार रिप्ले ओपन करके आपको दिखा दूं। अब देखिएगा जैसे ही हमने यहाँ पर चेक किए तो देखिएगा बार रिप्ले मैंने कर रहा हूं, तो जैसे मार्केट ओपन हुआ चवालीस हजार सात सौ का कॉल ऑप्शन मैंने देखा तो यहाँ पर जो प्राइस चल रही थी साहब बहुत ज्यादा नीचे चल रही थी। क्योंकि जब हम काम करने जाते हैं ना ऑप्शंस के अंदर तो वहां पर हमें जो प्रीमियम वैल्यू है वो कम से कम हमें हंड्रेड रुपीज की लगभग यहाँ पर प्रीमियम वैल्यू चल रही होनी चाहिए, तो ही हम काम करते हैं, अदरवाइज काम नहीं करते। तो यहाँ पर प्रीमियम वैल्यू कितनी चल रही है, सत्ताईस रुपए के आसपास, तो काम नहीं करेंगे हम, इसका इन द मनी सेलेक्ट करेंगे। चवालीस छह सौ आपका इन द मनी बनता है कॉल ऑप्शन के लिए। ये भी देखिए हंड्रेड रुपीज के नीचे है, हम और नीचे जाएंगे, चवालीस पाँच सौ हम चेक करते हैं, चवालीस पाँच सौ यहाँ पर लगा देते हैं। और देखिएगा इसका कॉल ऑप्शन यहाँ पर भी देखिएगा लगभग 92 के आसपास है, इस पर भी काम नहीं करेंगे। चवालीस हजार चार सौ का हम कॉल ऑप्शन चेक करते हैं तो यहाँ पर देखिएगा आपकी जो प्राइस चल रही है, स्ट्राइक प्राइस की प्रीमियम वैल्यू चल रही है वो लगभग सौ रुपए के ऊपर है, तो हम इजीली इसके अंदर काम कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। जैसे हम लोग यहाँ पर आगे बढ़े देखिएगा आपका प्रीमियम वैल्यू यहाँ पर भी डिक्रीज होना चालू कर दिया और देखिएगा यहाँ पर प्रीमियम वैल्यू लगातार नीचे आता हुआ दिखाई दे रहा है। और कॉल ऑप्शन के अंदर हमें यहाँ पर अभी तक कोई सिग्नल अभी तक नहीं मिला, हम सिंपल सा यहाँ पर वेट करेंगे सिग्नल जनरेट होने का। तो यहाँ पर चेक कर सकते हैं आपका प्रीमियम वैल्यू जो हंड्रेड रुपीज के आसपास चलते हुए नजर आ रहा है, लेकिन प्रीमियम वैल्यू आपका हंड्रेड से नीचे चला गया है। तो हम क्या करेंगे, हम सब सिंपल से जाएंगे यहाँ पर चवालीस हजार तीन सौ का हम स्ट्राइक प्राइस यहाँ पर लेंगे। इसके बाद देखिए मैं इसको चालू कर देता हूँ और आप चेक कर सकते हैं चवालीस हजार तीन सौ का मैं स्ट्राइक प्राइस यहाँ पर लगा देता हूँ, तो लगभग डेढ़ सौ रुपये के आसपास ऊपर था ये। अब इसको हम चालू करते हैं। जैसे हमने चालू किया देख सकते हैं बैंक निफ्टी के कॉल ऑप्शन के अंदर अभी तक हमें कोई भी सिग्नल, कोई भी एंट्री नहीं मिली।
Buy trade, buy trade.
अब यहाँ पर देखिएगा आपको एंट्री करने की सिग्नल आया, लेकिन नीचे देखिए वॉल्यूम आपका रेड है, स्ट्रेंथ आपका रेड है, काम नहीं कर सकते।
The smart trader, buy sell lots.
थोड़ा आगे बढ़ते हैं, जैसे हम लोग यहाँ पर आगे बढ़े आप चेक कर सकते हैं कोई ज़्यादा यहाँ पर मूवमेंट दिखाई नहीं दिया और देखिएगा मार्केट यहाँ पर नीचे आता हुआ दिखाई दे रहा है। तो इस तरह से बैंक निफ्टी के कॉल ऑप्शन के अंदर आज कोई भी हमने काम नहीं किया। वो सारी बातें मैं आपको देखिए बार रिप्ले के थ्रू दिखा रहा हूँ। और आज बैंक निफ्टी का आज एक्सपायरी था, जो नया एक्सपायरी जो स्टार्ट हुआ है वो हर बुधवार को एक्सपायरी होने वाला है। अब देखिएगा फिर से आपकी वैल्यू हंड्रेड रुपीज़ के नीचे आ गई है। हम यहाँ पर देखिएगा चवालीस हज़ार दो सौ का यहाँ पर प्रीमियम यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं स्ट्राइक प्राइस। तो यहाँ पर देखिएगा आपकी प्रीमियम वैल्यू आ गई हंड्रेड के ऊपर, चेक कर लेते हैं। और देखिएगा यहाँ पर आपका जो प्रीमियम वैल्यू चल रहा है हंड्रेड के ऊपर चल रहा है, लेकिन मार्केट के अंदर कोई अच्छा खासा मूवमेंट नहीं है। और देखिएगा मार्केट के अंदर कुछ इस तरह का माहौल चलता हुआ आपको नजर आ रहा है। तो इस तरह से हमने बैंक निफ्टी के कॉल ऑप्शन के अंदर आज कोई भी काम नहीं किया। डायरेक्ट इसको मैं कैंसिल कर देता हूँ, मैं आपको डायरेक्टली बता देता हूँ दोस्तों। देखिएगा यहाँ पर चेक कर सकते हैं कोई काम नहीं हुआ, लेकिन यहाँ पर एक काम हुआ था। इसके अंदर चेक कर सकते हैं नीचे वॉल्यूम आपका क्या था, रेड था। इसके बाद यहाँ पर आपको री एंट्री हुआ, नीचे वॉल्यूम आपका रेड था, मार्केट का स्ट्रेंथ यहाँ पर क्या था वो भी रेड था, इसमें भी काम नहीं करना था। यहाँ पर देखिए वॉल्यूम आपका ग्रीन आ गया था, लेकिन मार्केट का स्ट्रेंथ यहाँ पर नेगेटिव था, तो ये वाले भी आपको अवॉइड करना था। इस तरह से बैंक निफ्टी के कॉल ऑप्शन के अंदर दिन भर हमने कोई भी काम नहीं किया। हमने आज जो काम किया सिर्फ और सिर्फ बैंक निफ्टी के पुट ऑप्शन के अंदर कहाँ पर काम किया है, जिसका पूरा रिजल्ट मैंने आपको बता दिया है। तो दोस्तों आशा करता हूँ सारी जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। सारी चीज़ें हालांकि मैंने बारीक से बताने की कोशिश की है और इसमें वीडियो के अंदर जितने भी डाउट थे आपके मैंने वो भी यहाँ पर क्लियर करने की कोशिश की है। आशा करता हूँ आपकी सारी चीज़ें सारे डाउट यहाँ पर क्लियर हो चुके होंगे। तो दोस्तों मिलता है एक नए वीडियो साथ। और एक चीज़ बता दूं, यहाँ पर जितने भी नए ट्रेडर हैं यहाँ पर वीडियो देख रहे हैं, भाई इस वीडियो को आप बिल्कुल सब्सक्राइब करके रख लो चैनल को, क्योंकि यहाँ पर आपको इस तरह के वीडियो मिलते रहते हैं। और अगर आपको ऑप्शंस के अंदर खासकर काम करके पैसा अर्न करना है तो इस Software का एक बार यूज करके देख लो दोस्तों, पैसा जरूर बनेगा। और देखिएगा मार्केट के अंदर देखिएगा पैसा बनाना भाई बहुत आसानी से बनता है। पहले टेढ़ी खीर हुआ करता था, पहले लगता था कि यार पैसा बनेगा ही नहीं, बहुत से लोग रोते रहते थे। लेकिन दोस्तों अब मत रो, अब आपके पास Smart Trade System का ये शानदार Software आपके पास आ चुका है, जिसकी मदद से आप इजीली मार्केट के ट्रेंड को समझ सकते हो और इजीली यहाँ पर काम करके अर्निंग कर सकते हो। तो बिल्कुल आप टेंशन बिल्कुल मत लो, ये Software आपकी मदद करने वाला है। एक बार इसको ट्राई करके देखो, डेफिनेटली आप पैसा बनाओगे। तो सारी चीज़ें मैं यहाँ पर क्लियर कर चुका हूँ दोस्तों। आशा करता हूँ जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको Software का लाइव डेमो चाहिए तो यहाँ पर देखिए कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन हमारी दे रखी है यहाँ पर, इस पर हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं, Software का लाइव डेमो देख सकते हैं। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय एंड thank you.